Hey guys, this is Pawan and you are watching Study Skill Success 2.0. तो friends, first of all I am really sorry कि मैं पिछले दो दिनों से आपको वीडियोस नहीं दे पा रहा हूँ। कुछ टेक्निकल इश्यूज हो गए थे, उसी कारण वीडियोस मैं नहीं बना पा रहा था। लेकिन अब ये वीडियोस जो है वो आपको रेगुलर मिलेगी नीट के प्रैक्टिस सेट्स हिंदी में। और आज की ये थर्टीन वीडियो थर्टींथ वीडियो है। ऑलरेडी ट्वेल्व वीडियोस मैं अपलोड कर चुका हूं, तो चैनल पर जाकर उन सभी वीडियोस को आप देख सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम बायोलॉजी के 20 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखने वाले हैं, जिनका आप आंसर करेंगे, ठीक है गाइस। और लास्ट में कमेंट करके बताएंगे कि इन क्वेश्चंस में से, यानी कि 20 क्वेश्चंस में से आप सभी का स्कोर जो है वो क्या रहा, ठीक है, वो लास्ट में आप कमेंट जरूर करेंगे। और गाइस, अगर आपको NEET 2020 एग्जामिनेशन से रिलेटेड किसी भी प्रकार की क्वेरी है, ठीक है, तो उसको आप सॉर्ट आउट करना चाहते हो तो आप हमें INSTAGRAM पर फॉलो कर सकते हैं। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर सिंपली आप INSTAGRAM पर जाइए, सर्च कीजिए स्टडी स्किल सक्सेस, आपको आईडी मिल जाएगी। वहाँ पर आप हमें मैसेज के जरिए कोई भी आपका नीट से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे आपको short notes, tips and tricks, daily motivation और सो मैनी जो अदर इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन होती है वो प्रोवाइड करवाई जाती है, तो इसके लिए भी आप हम फॉलो कर सकते हैं, ठीक है गाइस। चलिए शुरू करते हैं आज के सेशन को। और सबसे पहले देखते हैं आज का अपना पहला क्वेश्चन। और आज का अपना पहला क्वेश्चन है कि कौन से एंजाइम शुक्राणुओं के जोना पेलुसीडा भेदन में सहायता करते हैं। नंबर एक एक्रोसिन, नंबर दो एंड्रोगैमोन्स, नंबर तीन एंटी फर्टिलाइजिन और नंबर चार आपका है गाइनोगेमोन्स। देन गाइस, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा ये आपको कमेंट करना है। Then right answer is option number A acrosin. Acrosin जो है बिल्कुल इसका राइट आंसर होगा, ठीक है गाइस। चलिए नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है, एंजियोस्पर्म का भ्रूणपोष निम्न में से किसके सादृश्य है? नंबर एक काली मिर्च का पेरिस्पर्म, नंबर दो पाइनस का मादा युग्मकोद्भिद, नंबर दो तीन एक और बी दोनों, और नंबर चार आपका है साइकस का भ्रूणकोश। देन गाइस, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका एक और बी दोनों, ठीक है, काली मिर्च का पेरिस्पर्म भी और पाइनस का मादा युग्मकोद्भिद भी, ठीक है, ये दोनों बिल्कुल इसका राइट आंसर हो गए। चलिए नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है, गलत मिलान पहचानिए। गलत मिलान पहचानना है आपको, ठीक है। आगे आपको एक फल दिए, सब्जी दी गई है, उसके आगे उनकी किस्म दी गई है। भिंडी के आगे है पूसा सवानी, फूल गोभी के आगे है Pusa A four, belt bean के आगे है पूसा सेम थ्री और ब्रेसिका के आगे है पूसा गौरव। तो इनमें से गलत कौन सा होगा? तो इनमें से गलत होगा आपका फूल गोभी। फूल गोभी जो पूसा ए फोर है वो गलत है। अब फूल गोभी किस की किस्म क्या है ये आपको कमेंट करना है, ठीक है। ये तो गलत है पूसा ए फोर, लेकिन इसमें सही क्या होगा ये आपको कमेंट करना है, ठीक है गाइस। चलिए नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है, असत्य विकल्प का चयन कीजिए, जिसमें रासायनिक विधि के आगे है टुडे, अवरोधक के आगे डायफ्राम, अतः गर्भाशयी युक्ति के आगे प्रोजेस्ट्रोट, हार्मोनल उपाय के आगे है कट सीयूटी।
ठीक है, तो इनमें से जो असत्य होगा यानी कि इनकरेक्ट होगा वो होगा हार्मोनल उपाय, इसका सी यू टी नहीं होगा। अब इसमें क्या आएगा वो भी आपको कमेंट करना है। ठीक है गाइस, कमेंट आप कैसे करेंगे, मैं आपको इस पूरे सेशन में क्वेश्चंस पूछता रहता हूं, तो क्वेश्चन का नंबर नोट करते जाइए, उसके आगे उसका जो भी आंसर रहता है वो, जैसे 95 का पूछा था, 96 का पूछा, वो आंसर। ठीक है, और लास्ट में बताना है कितने आपके राइट हुए। चलिए नेक्स्ट अपना कच्चे नारियल में नारियल पानी के बारे में निम्न में से क्या सत्य है? नंबर एक, यह तरल भ्रूणपोष है। नंबर दो, यह केंद्रीय भ्रूणपोष है। नंबर तीन, परिपक्वता पर यह कोशिकीय हो जाता है। और नंबर चार, उपरोक्त सभी। देन गाइस इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी। ठीक है गाइस, गाइस इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिए अपने व्हाट्सअप, अपने टेलीग्राम ग्रुप पे, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स हमारे साथ इसमें जुड़ सके। ठीक है गाइस, तो शेयर जरूर कीजिएगा। चलिए नेक्स्ट अपना कोकोन, कोकेन की प्राप्ति डैश में मिलने वाले कोका पादप यानी कि इरिथ्रोजाइम कोका से की जाती है। नंबर एक दक्षिण अमेरिका, नंबर दो पश्चिम, पश्चिम अमेरिका, नंबर तीन दक्षिण अफ्रीका और नंबर चार पश्चिम अफ्रीका। देन गाइस इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए दक्षिण अमेरिका। दक्षिण अमेरिका जो है बिल्कुल इसका राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है, एटलस 66 गेहूं की एक किस्म है जिसमें ज्यादा है, क्या ज्यादा है? नंबर एक स्टार्च, नंबर दो वसा, नंबर तीन शर्करा और नंबर चार प्रोटीन। देन गाइस क्या ज्यादा है? तो इसमें ज्यादा है शर्करा। एटलस 66 गेहूं है, उस गेहूं की एक किस्म है एटलस 66, उसमें क्या ज्यादा पाया जाता है? तो शर्करा उसमें ज्यादा पाई जाती है। सॉरी 101 का प्रोटीन होगा, sorry guys I am really sorry, इसका प्रोटीन होगा। ठीक है गाइस, दोबारा से बताता हूँ, एटलस 66 गेहूं की एक किस्म है जिसमें प्रोटीन ज़्यादा पाया जाता है। थोड़ा कंफ्यूजन हो गया था तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ, लेकिन इसका राइट आंसर प्रोटीन होगा। चलिए नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है, गर्भधारण का निर्धारण किस हार्मोन की पहचान से संभव है? इजी क्वेश्चन है, गर्भधारण का निर्धारण किस हार्मोन की पहचान से संभव है? एक प्रोजेस्ट्रॉन, बी इनहिबिन, सी एचसीजी और नंबर चार एस्ट्रोजन। देन गाइस इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी रहेगा, एचसीजी। ठीक है गाइस, चलिए नेक्स्ट अपना क्वेश्चन, विदलन विभाजन की दर पित्तक की मात्रा के व्युत्क्रमानुपाती होती है, यह नियम किसके द्वारा दिया गया था? नंबर एक वॉन बेयर का नियम, नंबर दो सैच का नियम, नंबर तीन वालफोर का नियम और नंबर चार स्वीपान, स्वी, सपीमान का नियम। देन गाइस ये जो नियम है वो दिया गया था वालफोर द्वारा, वालफोर का नियम है ये। चलिए ठीक है गाइस, क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, बही प्रजनन युक्तियां निम्न में से किसमें उपयोगी नहीं है? नंबर एक मक्का, नंबर दो सरसों, नंबर तीन धनिया और नंबर चार कोमेलाइन।
ठीक है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा option number D commeline. Commeline जो है बिल्कुल इसका राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 110, निम्न में से कौन सा कारक बीज अंकुरण के लिए आवश्यक नहीं है? नंबर एक प्रकाश, नंबर दो एंजाइम, नंबर तीन कार्बन डाइऑक्साइड और नंबर चार जल। Then guys इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका CO2। क्या होगा? CO2 यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड। चलिए नेक्स्ट अपना क्वेश्चन, निषेचन के पश्चात बीज चोल किसके विकसित होते हैं? नंबर एक चेलेजा के, चलेजा से, नंबर दो बीजांड से, नंबर तीन अध्यावरण से और नंबर चार भ्रूण कोश से। Then guys इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका अध्यावरण से। ठीक है गाइस, अध्यावरण से। चलिए नेक्स्ट अपना, एक नर में सिंड्रोम के लक्षण कुछ इस प्रकार है: छोटा कद, हाइपोगोनाडिज्म, मानसिक विक्षिप्तता और चेहरे पे कुछ खास चिन्ह। इस सिंड्रोम के लिए क्या सही है ये आपको बताना है। नंबर एक है 47 क्रोमोसोम 1 Barr body, number दो है 47 क्रोमोसोम 0 Barr body, number C है आपका 45 क्रोमोसोम 0 बॉर बॉडी और नंबर फोर है आपका 47 क्रोमोसोम 2 बॉर बॉडी। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी रहेगा 47 क्रोमोसोम 0 बार बॉडी। चलिए नेक्स्ट है अपना, निम्न में से कौन सी संरचना वृषण कोश की भित्ति से संबंधित नहीं है? नंबर एक क्रीमेस्टेरिक फेशिया, नंबर दो स्पर्मेटिक फेशिया, नंबर तीन डार्टोस पेशी और नंबर चार ट्यूनिका एल्बुजीनिया। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका option number D tunica albuginea. चलिए गाइस नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है, बहुभ्रूणता निम्न में से किसके अधिक होने का परिणाम है? नंबर एक भ्रूण, नंबर दो बीज, नंबर तीन भ्रूण कोश और नंबर चार भ्रूण पोष। Then guys इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए रहेगा भ्रूण पोष, भ्रूण। ठीक है, भ्रूण इसका बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा आनुवंशिक रोग नॉन डिसजंक्शन से संबंधित नहीं है? एक Patau syndrome, B Edward syndrome, C cat cry syndrome and number four Down syndrome. Then guys इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी रहेगा कैट क्राई सिंड्रोम। चलिए नेक्स्ट अपना, मासिक प्रवस्था के दौरान गर्भाशय की कौन सी परत में चक्रीय परिवर्तन होते हैं? एक मायोमेट्रियम, बी एंडोमेट्रियम, सी मेरुकुलेरिस परत और सी आपका है पेरीमेट्रियम। ठीक है गाइस, गाइस एक बार अगर आपने सेशन स्टार्ट कर लिया तो इसे पूरा के पूरा अटेम्प्ट कीजिए, 20 के 20 क्वेश्चंस अटेम्प्ट कीजिए और लास्ट में कमेंट करिए कि कितने क्वेश्चंस आपके सही हुए, ताकि अन्य स्टूडेंट्स के साथ आप अपना कंपैरिजन कर सके। जब तक आप अदर स्टूडेंट्स के साथ अपना कंपैरिजन नहीं करेंगे तब तक आपकी जो प्रिपरेशन है उसका पता नहीं चलेगा कि किस लेवल की चल रही है। ठीक है गाइस, तो कमेंट करिए। इसका राइट आंसर आपका बी रहने वाला है एंडोमेट्रियम।
चलिए नेक्स्ट अपना मधुमक्खियों में कौन से प्रकार की अनिषेचक जन मिलता है? एक थैलीटोकी, बी एरोनोटोकी, सी है एम्फीटोकी और बी डी है आपका एक और बी दोनों। गाइस मैं इसलिए आपको एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूं ताकि आपकी प्रिपरेशन जो है वो आपका सिलेबस कंप्लीट हो चुका है, लगभग अन्य स्टूडेंट्स का रिवीजन भी हो चुका है, तो आपको पता करना है कि अपना प्रिपरेशन कहाँ तक हुई है कंप्लीट। क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर करके जितने आप प्रैक्टिस सेट अटेम्प्ट करेंगे जितना ही आपकी प्रिपरेशन ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती जाएगी। और फिजिक्स और केमिस्ट्री की वीडियोस भी दे दूंगा, तो टेंशन मत लीजिए, वो वीडियोस भी आपको मिल जाएगी। इसका राइट आंसर आपका एरोनोटोकी है। चलिए नेक्स्ट है आपका औद्योगिक अतिकृषणता की घटना निरूपित करती है। एक प्राकृतिक वर्ण, बी भौगोलिक पृथक्करण, सी है जननिक पृथक्करण और सी डी आपका है लेमार्कवाद। देन गाइस किसको ये घटना निरूपित करती है? तो ये करती है प्राकृतिक वर्ण को। किसको? प्राकृतिक वर्ण को। और आज का अपना लास्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से किस अवस्था के दौरान भ्रूणीय कोशियों की गतियों के कारण जननिक स्तरों का निर्माण होता है? A morula, B gastrula, C blastula और जी है आपका जाइगोट। देन गाइस इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका होगा गैस्टुला। ठीक है, गैस्टुला बिल्कुल इसका राइट आंसर होगा। ठीक है गाइस, तो ये आज का हमारा पूरा का पूरा सेशन था। उम्मीद करता हूँ सेशन आप सभी को पसंद आया होगा। हिंदी का सेशन रहने वाला है इस चैनल पर, जितना भी आपको सेशन मिलते हैं वो हिंदी में ही प्रोवाइड करवाए जाते हैं। तो डोंट वरी गाइस, अगर आप हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स हैं तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, आपको सारे के सारे सेशन हिंदी में प्रोवाइड करवाए जाएंगे। अगर आप इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट्स हैं तो आप हमारे फर्स्ट चैनल को विजिट करिए जिसका नाम स्टडी स्किल सक्सेस है। ठीक है गाइस, उसमें आपको इंग्लिश के जो प्रैक्टिस सेट्स है वो भी मिल जाएंगे। कमेंट करिए आपका स्कोर क्या रहा, और चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि ऐसी ही वीडियोस आपको आगे भी मिलती रहे। देन गाइस आज के लिए इतना ही, खत्म करते हैं आज के सेशन को, मिलते हैं कल फिर, तब तक के लिए good luck and have a nice day.